कभी भी अंजीर खाना हो तो उसे सही तरीके से खाया जाए तो उससे हम सभी को उसका 101 परसेंट उसका हमें बेनिफिट मिलेगा। मतलब उसका हम फ़ायदा ले पाएँगे। तो अगर आप वेट लॉस के लिए खा रहे हैं तो उसका तरीका अलग है। यदि आप वेट गेन करने के लिए यानी कि वज़न बढ़ाने के लिए खा रहे हैं तो अंजीर का खाने का तरीका अलग है। और तीसरी बात ये आती है कि इसे हमें सुबह खाना चाहिए या शाम को खाना चाहिए। कितनी अंजीर खाना चाहिए, एक खाना चाहिए या दो खाना चाहिए, और कौन से मौसम में इसे किस तरीके से खाना चाहिए, ये सभी बातें हमें बहुत ज़्यादा मायने रखती है अगर हम इन ड्राई फ्रूट्स को रेगुलर बेसिस पे लेना चाहते हैं और हम इसका हंड्रेड परसेंट बेनिफिट्स भी लेना चाहते हैं। अभी तक क्या होता है कि अधिकतर लोग ड्राई फ्रूट्स खा लेते हैं जब मन करता है, जैसे कभी बाहर जा रहे हैं तो कुछ क्रंची खाने का मन होता है तो बादाम खा लिए, काजू खा लिए, मतलब ऐसे कुछ भी खा लिए, चलो ठीक है खा लिया तो कोई बात नहीं, पर अगर आप उसे बेनिफिट के तौर पे खा रहे हैं तो फिर उसे सही तरीके से खाइए। क्योंकि जैसे कभी कभी किसी का मन चलता है कुछ भी खाने का तो कुछ लोग हेल्दी चीज़ में क्रंची खा लेते हैं जैसे ड्राई फ्रूट्स, और कुछ अनहेल्दी चीज़ें में जैसे कि स्नैक्स जो बाहर पैकेट में जो मिलते हैं। आ, मैं मैं उन ब्रांड्स का नाम नहीं बता रही हूँ, पर आपने समझ ज़रूर जाना कि जो भी पैकेट में आते हैं स्नैक्स जो क्रंची लगते हैं पर वो हेल्दी नहीं होते हैं। पर अगर आप किसी पर्पस के लिए खा रहे हैं ड्राई फ्रूट्स यानी कि वेट लॉस के लिए या फिर स्किन के लिए, डाइजेशन के लिए, तो आप उन्हें सही तरीके से खाएं तो आपको उसका हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। तो अंजीर को तो अंजीर को आपको पहले समझना होगा उसकी तासीर कैसी होती है। देखो ये दोनों प्रकार की तासीर वाला होता है। जैसे बादाम की तासीर एक ही तासीर की होती है, क्या होती है, गर्म, पर अंजीर दो तासीर की होती है। तो बादाम की तासीर गर्म होती है तो हम उसे क्या करते हैं, जिन्हें सूट नहीं होता है तो हम उसे पानी में भिगो देते हैं ताकि उसकी गर्म तासीर सारी पानी में निकल जाए। तो बादाम हमें नुकसान नहीं देती, उसकी गर्म तासीर का हमें ड्रॉबैक्स नहीं मिलता हमारी हेल्थ पे, सिर्फ उसके बेनिफिट मिलते हैं। उसी प्रकार अंजीर भी गर्म तासीर की होती है। गर्म तासीर की जब होती है, जब अंजीर भी एक फल है, उसको भी सुखा के बनाते हैं, जिसे आपको भी पता होगा। तो ड्राई फ्रूट्स इसीलिए उनके उन्हें कहते हैं कि सूखे मेवे इसीलिए कहा जाता है क्योंकि सभी जो मेवे रहते हैं उनको सुखा लेते हैं तो वो सूखे मेवे में आ जाते हैं। तो अंजीर भी एक प्रकार से सूखी हुई रहती है, एक फल होता है उसे सुखाते हैं। तो जब वो फल रहता है जब तक तो वो ठंडी तासीर का होता है, पर जब वो फल सूख जाता है वो अंजीर बन जाती है, एकदम कड़क सी हो जाती है, गोल साइज़ की और फ्लैट हो जाती है वो सूखने के बाद, तो उसकी तासीर हो जाती है गर्म। और एक बात और है कि ये थोड़ी सी हेवी होती है, जिन्हें डाइजेशन सिस्टम की प्रॉब्लम है तो उन्हें इसका तरीका अलग होता है खाने का। वो अगर डायरेक्टली खाएंगे तो वो प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे इस अंजीर को। तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि अंजीर सूखी होती है तो वो गर्म तासीर की हो जाती है। तो आपको अगर गर्म तासीर वाली चीज़ें सूट नहीं होती है तो अंजीर को आपको पानी में भिगो के खाना चाहिए। ये एक पहला पॉइंट मैंने आपको बताया। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि अगर आप वज़न बढ़ाना चाह रहे हैं या घटाना चाह रहे हैं, वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो आपको अंजीर को ड्राई खाना चाहिए, यानी कि बिना पानी में भिगोए। हाँ, ये इनडाइजेस्टेबल तो होगी, तो आपको क्या करना होगा, इसका एक शॉर्टकट तरीका है। आप इसे गर्म पानी में या फिर गर्म पानी में तो नहीं, नॉर्मल पानी में, नॉर्मल टेम्परेचर वाले पानी में सिर्फ आधा एक घंटे के लिए रख दीजिए, ताकि वो थोड़ी सी यानी कि हल्की सी वो फूल जाए। तो उससे क्या होगा, तो वो ज़्यादा भी वो फूली हुई नहीं होगी, ज़्यादा देर तक के लिए हम पानी में नहीं रखेंगे तो उसकी सिर्फ थोड़ी सी गर्म तासीर निकल जाएगी और थोड़ी सी वो लाइट हो जाएगी, तो वो डाइजेस्टेबल हो जाती है। जिन्हें हैवी चीज़ डाइजेस्ट नहीं हो पाती है और फिर भी वो अपना वेट गेन करना चाहते हैं। इसमें मैं जो भी बातें बता रही हूँ, मैं मेरे नॉलेज के हिसाब से बता रही हूँ, क्योंकि मैं इसी प्रकार से कंज्यूम करती हूँ इन ड्राई फ्रूट्स को, तो मैं आप सभी के साथ वो बातें शेयर कर रही हूँ। तो अंजीर को आप अगर पानी में भिगो के खाएंगे तो उसकी गर्म तासीर निकल जाएगी। मैं सूखी हुई अंजीर की बात कर रही हूँ, अगर आप उसे पानी में भिगो के खाएंगे तो उसकी गर्म तासीर निकल जाएगी। और अगर आप वेट गेन करने के लिए अंजीर खाते हैं तो उसे आप सिर्फ एक या आधे घंटे के लिए पानी में भिगो दीजिए और खाइए। अगर आप वेट गेन नहीं करना चाहते हैं, वेट आप मैनेजमेंट रखना चाहते हैं, यानी कि आपका परफेक्ट वेट है और आप उसे मैनेज मतलब स्टेबल रखना चाहते हैं, तो आप अंजीर ज़रूर खाइए, पर उसे भिगो के खाइए। रात को भिगो दीजिए अंजीर को और आपको सुबह से लेना है। तीसरा पॉइंट ये आता है कि आप कोई सा भी सूखा मेवा, कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स ले, उसे आपको सुबह खाली पेट लेना है। अगर आप उसे फ़ायदे के उद्देश्य से कंज्यूम करते हैं तो आपको सुबह लेना चाहिए, अदरवाइज़ आप दिन में जब चाहे जब कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स खा सकते हैं, इसका तो कोई है ही नहीं, क्योंकि ये एक प्रकार से हेल्दी चीज़ है। क्योंकि अनहेल्दी स्नैक्स खाने से कई गुना बेटर है कि आप ड्राई फ्रूट्स खा लो क्रंची के तौर पे दिन में कभी भी। पर आप अगर किसी पर्पस के लिए खाते हैं, किसी हेल्थ बेनिफिट्स के लिए, तो आप इसे सही तरीके से खाएं तो उसका आपको सौ प्रतिशत बेनिफिट मिलेगा। तो ये मैंने आपको बताया वेट गेन करने का और वेट लॉस का। वेट लॉस का तो यही है कि आप उसे पानी में भिगो के खाएंगे सुबह खाली पेट, तो वेट लॉस तो नहीं मैं कह सकती हूँ, थोड़ा बहुत अगर आपका एक्सेस अमाउंट ऑफ वेट होगा तो वो वेट मैनेज हो जाएगा, मतलब जितना आपकी हाइट है उतना आपके अकॉर्डिंग आपका वेट हो जाएगा अगर आप भीगी हुई अंजीर खाते हैं सुबह खाली पेट। और आप अगर वेट गेन करने के लिए खाते हैं तो आपको सिर्फ एक या आधे घंटे के लिए पानी में भिगोना है अंजीर को और उसे अच्छे से चबा चबा के च्यू, मतलब जैसे बाकी लोग च्युइंगम चबा चबाते हैं, तो आप अंजीर को चबाएं तो ज़्यादा अच्छा है, उसका हमें कुछ बेनिफिट मिलेगा। इस प्रकार के ड्राई फ्रूट्स लेंगे तो इससे आपकी हेल्थ भी परफेक्ट रहेगी, आपकी स्किन भी ग्लो होगी और आपका वेट भी गेन होगा अगर आप अंजीर को इस तरीके से खाते हैं। अब बात आती है कि अंजीर को किस समय खाना चाहिए? अंजीर हो या कोई सा भी सूखा मेवा हो, सुबह खाली पेट खाया जाए तो उसका आपको सौ प्रतिशत बेनिफिट मिलेगा और आपको बेनिफिट देखने में ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। आप एक हफ्ते के अंदर अंदर आप इस तरीके से रेगुलर लेंगे तो आपको अलग ही आपकी हेल्थ में बेनिफिट दिखाई देगा, आपकी स्किन भी ग्लो होगी और आपको ये सारे बेनिफिट देखने के लिए मिलेंगे। अंजीर एक ऐसा ड्राई फ्रूट्स है जो जिसका डाइजेशन ख़राब होता है, जिसका डाइजेस्ट सिस्टम परफेक्ट नहीं है, तो उन्हें अंजीर सुबह से ज़रूर खाना चाहिए। अब मैंने जो तीसरा पॉइंट बताया था कि अंजीर कितनी क्वांटिटी में खाना चा-, खाना चाहिए, एक अंजीर खाना चाहिए या दो अंजीर खाना चाहिए, कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स लो, पर शुरुआत में आपको थोड़े से अमाउंट से करना चाहिए। तो मैं अंजीर का भी यही कहूँगी कि आपको एक अंजीर से शुरुआत करना चाहिए, लगभग एक महीने या डेढ़ महीने के लिए कंटिन्यू रखना चाहिए, सिर्फ क्वांटिटी में एक अंजीर। उसके बाद आपको दो अंजीर भिगोना चाहिए अगर आप भिगो के खाना चाहते हैं, और यदि आप बिना भिगे हुए खाना चाहते हैं यानी कि एक आधे घंटे के लिए, तो आपको फिर उसके बाद दो अंजीर शुरू करना चाहिए, यानी वन एंड हाफ मंथ के बाद। अब एक और पॉइंट मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आपको एक बात का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि आप सूखे मेवे या फिर ड्राई फ्रूट्स अंग्रेजी में जो हम कहते हैं, इसे आप जब भी खाएं इसे आपको वॉश करके खाना चाहिए, यानी कि उसे मिनरल वाटर या कोई से भी पानी से आपको अच्छे से धो लेना चाहिए, क्योंकि कोई सा भी सूखा मेवा होता है उसे धूप में सुखाया जाता है, तो ऑब्वियस सी बात है कि उसमें धूल तो चिपकेगी, तो उसे हमें धो के खाना चाहिए। किसी किसी को आदत रहती है क्रंची खाने का मन होता है, तो जैसे ही वो देखते हैं वो डायरेक्टली खाने लग जाते हैं। बस आपको हल्का सा थोड़ा सा टैप वाटर में, रनिंग वाटर में आपको उसे वॉश कर लेना चाहिए एंड दैट्स इट, और आपको खा लेना चाहिए। अब तीसरी बात ये आती है, अंजीर को खाने से पहले एक बात ज़रूर ध्यान देना चाहिए, अंजीर की मिठास बहुत ज़्यादा होती है, जैसे कभी भी कुछ एकदम मीठा खाने का मन हो जाता है तो अंजीर ज़रूर खा लेना चाहिए। जितनी ज़्यादा चीज़ मीठी होएगी तो उस पर सभी लोग अट्रैक्ट होंगे, इंसानों की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ, कीड़े कीड़े भी अट्रैक्ट हो जाते हैं ज़्यादा मिठास वाली चीज़ों में। तो अंजीर को आपको अच्छे से देखना चाहिए कि अंदर किसी भी प्रकार का कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है, फिर उसे आपको खाना चाहिए, क्योंकि बाकी लोग जो डायरेक्टली खा लेते हैं ना तो उन्हें पता नहीं चल पाता कि अंदर क्या है क्या नहीं है। तो उसे अच्छे से पहले देख परख के खाना चाहिए कि उसमें अंदर किसी भी प्रकार का कीड़ा वगैरह ना हो, तभी आप उसे खाइए। तो पता चले बाहर तो हम हेल्दी दिखाई दे रहे हैं कि हेल्दी चीज़ है ये अंजीर है, पर अंदर से भी देखना ज़रूरी है कि अंदर किसी प्रकार का कोई इंसेक्ट वगैरह ना लगा हो तो अच्छा रहेगा हमारे लिए। अब लास्ट पॉइंट पे आते हैं कि अंजीर खाने के बाद हमें क्या-क्या फ़ायदे देखने के लिए मिल जाएंगे। पहली बात, आपका, आपको ये बेनिफिट मिलेगा यदि आप रेगुलर सुबह से एक्सरसाइज कर, एक्सरसाइज करते हैं या फिर आप सूर्य नमस्कार करते हैं या योग, आप योग क्रिया करते हैं, तो इस प्रकार की अगर आप एक्टिविटी सुबह से करते हैं तो आपको ये ड्राई फ्रूट ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि ये आपको इंस्टेंट एनर्जी देते हैं। क्योंकि जितना भी हम सुबह एक्सरसाइज करते हैं तो हमारा स्वेट यानी कि पसीना निकल जाता है, तो उससे हमें कमज़ोरी फील हो जाती है। एक्सरसाइज करने के बाद तुरंत आपको अंजीर लेना चाहिए, इससे आपको इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। सेकंड बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि हार्ट डिसीजेस की रिस्क डिक्रीज होने लग जाती है।
तीसरा बेनिफिट ये आता है कि इससे आपकी स्किन हेल्दी होती है, यानी कि जिन्हें स्किन की प्रॉब्लम है, यानी कि किसी भी प्रकार की स्किन प्रॉब्लम, तो उसके लिए आपको अंजीर ज़रूर रेगुलर खाना चाहिए आपकी योग या एक्सरसाइज करने के बाद। तो इससे आपको बहुत जल्दी से जल्दी रिजल्ट देखने को मिलेगा कि आपकी स्किन ग्लो करने लग जाएगी, स्किन टाइट होने लग जाती है। तो ये तीसरा बेनिफिट आपको मिलता है अंजीर खाने के बाद। और इसका एक और बेनिफिट ये होता है कि, कि वेट वेट मैनेजमेंट का काम भी करती है अंजीर। जिन्हें वेट लॉस करना है तो मैंने आपको तरीका बताया, और जिन्हें वेट गेन करना है तो उसे किस तरीके से खाना चाहिए। तो कुल मिला के ये कह सकते हैं कि ये वेट मैनेजमेंट का भी काम करके देती है अंजीर। लास्ट बेनिफिट ये है कि अंजीर जो रेगुलर लेते हैं उन्हें, जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, वो अगर रेगुलर अंजीर कंज्यूम करते हैं तो उन्हें इस प्रकार की प्रॉब्लम से बहुत अच्छे तरीके से ठीक होने लग जाता है। और कॉन्स्टिपेशन जिनका ठीक हो जाता है तो ये समझो कि ओवरऑल उनकी हेल्थ इंप्रूव होने लग जाती है। तो और यदि आपको इस वीडियो में और भी किसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन जानना है तो प्लीज़ कमेंट्स में बताइए। और आपने देखा ये वीडियो को पहली बार तो कि चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और कीजिए साथ में बेल आइकन को क्लिक, ताकि आपको इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन और थोड़ी अलग प्रकार की जानकारियाँ मिलती रहेगी समय पे। और ये वीडियो पसंद आया तो उसे कीजिए लाइक और शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। ये वीडियो को लास्ट तक देखने और सुनने के लिए आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत धन्यवाद।